तो सबसे पहले आपको जो है ola electric dot com पे आपको साइन इन करना है। आपने ऑलरेडी जो है ola electric जो है वो रिज़र्व किया था एस वन या फिर एस वन प्रो, और उसके बाद से परचेजिंग के टाइम पे आपका मन नहीं किया होगा purchase करने का। लाइक like, जैसे यूपी में sixteen thousand and fifty eight rupees जो है वो रोड टैक्स लग रहा है, जो कि मेरे हिसाब से अगर आप इलेक्ट्रिक व्हीकल अगर कोई ले रहे हो तो काफ़ी ये चीज़ गलत है। मतलब अगर आप एनवायरनमेंट के बारे में सोच रहे हो तो यहाँ पे सिक्सटीन थाउजेंड जो है रोड टैक्स बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। बाकी क्योंकि महाराष्ट्र में और ऐसे कुछ स्टेट्स में वहाँ पे सिर्फ दो हज़ार या फिर कुछ ऐसा दो या ढाई हज़ार रुपये जो है वो यहाँ पे रोड टैक्स के उस पर लिया जा रहा है, और जबकि यहाँ पे जो है सिक्सटीन थाउजेंड, तो बस उसके वजह से ही इसका जो प्राइस है वो one lakh twenty four thousand के अराउंड पे जा रहा है। तो अगर आप आपने इसको purchase नहीं किया है, आपका जो reservation है आप उसको कैंसिल करना चाहते हो, तो इस पेज पे आने के बाद आपको ये जो ये ऑप्शन आपको दिख रहा है, यहाँ पे इसको टैप करना है, यहाँ पे क्लिक करना है, और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे साइन इन का ऑप्शन जो है वो यहाँ पे प्रोवाइड होता है। तो आप यहाँ पे साइन इन करोगे और साइन इन करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन आ जाएगा आपको लॉगिन करने का। तो जैसे ही आपको यहाँ पे लॉगिन करने का ऑप्शन आ जाता है, एक मिनट ज़रा इंतज़ार कर लेते हैं शायद। तो यहाँ पे थोड़ा हल्का सा लोड कर रहा है, टाइम ले रहा है यहाँ पे। तो जैसा कि आप यहाँ पे चेक कर पा रहे हो, यहाँ पे Mobile नंबर का आपको ऑप्शन मिला है, fast forward to the future, enter your registered Ola phone number और क्रिएट अ न्यू अकाउंट। तो यहाँ पे आपका ऑलरेडी जो अकाउंट है वो क्रिएटेड है। तो यहाँ पे आपको जो अपना Mobile नंबर यहाँ पे पुट करना है और नेक्स्ट करना है। जब आप नेक्स्ट करोगे तो वहाँ पे ओटीपी का ऑप्शन आएगा आपके लिए। तो फिर यहाँ पे मैं अपना नंबर जो है पुट करके और यहाँ पे नेक्स्ट करके फिर ओटीपी का जो है वो मैं इंतज़ार करता हूँ। तो यहाँ पे जो ओटीपी है वो मेरे फ़ोन पे रिसीव हो चुका है। तो यहाँ पे जो ओटीपी है मैं यहाँ पे ओटीपी अपना पुट करके और इसको प्रोसीड करता हूँ।
तो यहाँ पे मैंने नेक्स्ट किया है अपना ओटीपी डालने के बाद, और यहाँ पे आपका जो reservation है वो यहाँ पे आपको शो होगा और यहाँ से जो है कैंसिल करने का ऑप्शन भी जो है यहाँ पे आपको मिलेगा। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हो, आपने ola जो है आपने जब भी अपना रिज़र्व किया होगा ola स्कूटर, तो मेरा जो डेट है वो ट्वेल्थ अगस्त 2021 का है। कलर वेरिएंट सारा सेलेक्ट किया हुआ था मैंने, पर रोड टैक्स की वजह से यहाँ पे इसको जो है purchase करने का कोई वो नहीं बना। तो यहाँ पे मैं एक बार चेक कर लेता हूँ और देखिए यहाँ पे शो हो रहा है सारी चीज़ें। Purchase your scooter will keep you notified on when to pay your balance amount. तो यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं मिलेगा आपको। तो यहाँ पे आप ऊपर चेक करोगे माई रिजर्वेशंस यहाँ पे शो होगा। माई रिजर्वेशंस में आप जाओ और माई रिजर्वेशंस में जाने के बाद यहाँ आपका ऑर्डर आईडी ये शो हो रहा है और आपका स्कूटर जो है वो यहाँ पे शो हो रहा है। आपको इस पर टैप करना है, क्लिक करना है और इसको क्लिक करने के बाद आपको जो ऑप्शन आएगा यहाँ पे लास्ट में यहाँ पे कैंसिल reservation का ऑप्शन यहाँ पे आपको शो हो रहा है उस सेम उसी पेज पे। तो यहाँ पे आपको modify reserve and other scooter इन सब का भी ऑप्शन मिल रहा है। तो यहाँ पे आपको कैंसिल reservation का जो ऑप्शन मिल रहा है, आप इस कैंसिल reservation पे जाएँ। Are you sure want to cancel your reservation? Once cancelled any amount that you have paid will be refunded to you. तो अगर आप uh, करना चाहते हो तो यहाँ पे यस करो और फिर आपका जो अमाउंट है वो जैसे भी आपने पे किया होगा, जैसे यूपीआई के थ्रू या फिर अपने डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग के थ्रू जैसे भी पे किया होगा, आपको वहाँ पे आपका जो अमाउंट है 499 का वो आपको वापस से वहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखो आपको ऑप्शन मिल रहा है, we would like to know the reason for cancellation, change my mind, no longer interested, I made the reservation by accident. तो यहाँ पे आप इसको सेलेक्ट कर सकते हो, चेंज माई माइंड। तो यहाँ पे यहाँ पे ऑप्शन यहाँ पे मिल गया है, change my mind, no longer interested करो, यहाँ पे नेक्स्ट करो आप। और ये देखो आपका जो ola एस वन जो है ऑर्डर आईडी ये था, रिजर्व्ड ऑन सिक्सटीन सितंबर यहाँ पे शो हो रहा है। तो कैंसिलेशन रिक्वेस्टेड, रिफंड इनिशिएटेड। और यहाँ पे मेरे फ़ोन पे कुछ मैसेज आया है, जैसे आपका जो भी रजिस्टर्ड Mobile नंबर होगा, तो यहाँ पे मेरे Mobile नंबर पे भी मैसेज आ चुका है कि hi Raunak Singh, your request to cancel the reservation of your Ola scooter has been approved, refund of 499 for your reservation ID, जो भी reservation आईडी है मेरा, will be credited within five to six working days. तो मैंने जैसे भी यहाँ पे पे किया हुआ है वो यहाँ पे मेरा जो अमाउंट है वो मेरे बैंक अकाउंट में रिफंड हो जाएगा। तो ऐसे ही आपका जो आपने purchase नहीं किया है तो आप इसको ऐसे कैंसिल कर सकते हो और आपका जो 499 का जो अमाउंट है आप अपने बैंक अकाउंट में फाइव टू सिक्स डेज़ में आप पा सकते हो। Thank you. और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा तो आप प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और चैनल को Subscribe करना ना भूलें और वीडियो अच्छी लगे तो Like ज़रूर करें। Thank you so much for watching.